लड़की जड़ी थी वैसे ही ज़िंदा जलनी चाहिए थी। आज शांति मिली है परमात्मा ने मतलब उसकी जो लड़की के साथ हुआ।
आप इतने भावुक हैं, ऐसे रोने का मन क्यों कर रहा
यार कमाल कर दी मारी दी बैठी थी वो अपनी भी बहन है।
पूरे देश की बेटी। नमस्कार, ग्राउंड मीडिया टीम मौजूद है सफ़ीदों के ग्रामीण क्षेत्र में और यहाँ हमारे साथ कुछ युवा भी हैं, कुछ बुजुर्ग भी हैं, हमसे जुड़े हैं। इनसे बात करेंगे आज जो देश में 27 नवंबर से लेके बवाल मचा था, पूरे दुनिया ने इस घटना की घोर निंदा की थी जो हैदराबाद का रेप केस था। और आज पुलिस ने जो चारों दरिंदे थे, अपराधी थे, जिन्होंने इतनी गंदी हरकत की, एक बेटी को, देश की एक बेटी थी, होनहार बेटी को उसके साथ बलात्कार करके उसके बाद उसके को पेट्रोल छिड़क के जिंदा जला दिया गया। और जो 27 नवंबर से लेकर आज 10 दिन हो गए, जो पूरे देशों में विदेशों में जो रोष देखा जा रहा था, उसी को लेके जो आज उनका पुलिस, हैदराबाद पुलिस थी, जो उन्होंने एंटर काउंटर करके उनको मौत की नींद सुला दिया है। तो ये जानते हैं हमारे साथ बुजुर्ग मौजूद हैं, इन क्या राय है जो पुलिस ने ऐसा कड़ा फैसला लिया है, उनको मौत की नींद सुलाया। ताऊ जी नमस्कार। आज जो फैसला लिया पुलिस ने चारों अपराधियों को, पता तो होगा ना उस केस का, जो पुलिस ने फैसला लिया चारों अपराधियों को मौत की नींद सुला दिया, गोली मार दी एनकाउंटर करके, आप क्या कहना चाहेंगे, कैसा काम था ये?
ये बिल्कुल ठीक था, हम सरकार के साथ सहमत हैं। ऐसे अपराधियों को सज़ा देना बिल्कुल सही ठीक है, कदम उठाया है। और आगे सरकार से दरखास्त करते हैं कि भाई ऐसा कोई ऐसा कार्य होता है तो उसके लिए भी सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए।
ताऊ जी एक बात और बताओ, क्या ये सजा काफ़ी है ऐसे दरिंदों के लिए? क्योंकि उसको बड़ा तड़फा तड़फा के मारा गया था, जिंदा जला दिया गया था, वो बहुत देर तक तड़फी थी तब उसका दम निकला था, इनको एकदम गोली मार के मार दे, क्या ये सजा ठीक है?
हाँ बिल्कुल, सजा की तुरंत कार्रवाई जो हुई है इससे हम बहुत सहमत है, सरकार के साथ हैं। हमें खुशी है कि आइंदा ऐसी कोई हरकत करता है उसको भी ऐसी कार्रवाई की जाए,
आगे ऐसी कोई हरकत करता है उसको भी ऐसी कार्रवाई की जाए, उसको भी ऐसी सजा दी जाए। क्या कहना चाहेंगे जी आप भी?
बस यही अपनी है जी, हम भी यही चाहते हैं कि भाई जैसे इनकी सज़ा दी है सरकार ने, और आगे कोई ऐसा कांड करे तो उसको भी यही सज़ा मिलनी चाहिए।
एक बात और बताओ ताऊ जी, जो बलात्कार के आरोपों में जेलों में बंद है, जैसे निर्भया कांड था, कठुआ कांड था और अपने हिमाचल में गुड़िया कांड था, ये ऐसे ऐसे कांड है जो आरोपी जेलों में बंद है बलात्कार के आरोपों में, उनका उनको क्या सजा मिलनी चाहिए?
उनको भी यही सजा मिलनी चाहिए जी, उनको भी बाहर निकाल के और उनको भी गोली मारो जी, गोली मार दे बस, ना ना बस आगे कांड ना, ऐसा आगे अपराध होगा और उनको भी बाहर निकाल कर उनको भी गोली मार।
उनको भी गोली मार कोई जिंदा ही ना बचे। ऐसा अपराध हो क्या कहना चाहेंगे ताऊ जी?
सही है, सही बात है। इस तरह के सजा मिलनी चाहिए सब तभी उन तभी इस तरह की सजा मिले है, खत्म ही हो जाएगा फिर,
ताकि किसी का हौसला ना पड़े ऐसी हरकत।
सही बात है,
और देश की बेटियां सुरक्षित रहें। क्या कहोगे ताऊ जी, बुजुर्ग हैं आप?
बहुत बढ़िया करा दी ये तो गवर्नमेंट ने, और आगे भी आगे भी जो इसे हरकत करे तो उनको भी ये सजा मिलनी चाहिए। हैं?
हाँ खर्चा करे खाम खाई।
बाकी में कहा नहीं टट्टू पीटे ताजन छणावे।
साले खत्म कर दे।
तो क्या ये जो गोली मार के encaunter कर दिया उनका मौत की नींद सुलह, क्या यह सजा काफी है?
हाँ काफ़ी है जी।
काफी है।
हाँ जी।
आप संतुष्ट हो ऐसी सजा से?
हाँ जी। हाँ जी।
हाँ भाई साहब क्या कहना चाहोगे? आप युवा हो, आप युवा क्या कहना चाहोगे? इतनी बेदर्दी से उस बेटी को जिंदा बलात्कार किया, फिर जिंदा जला के मार दिया।
भाई साहब मैं तो एक, एक ही बात कहना चाहूँगा, जो इस लड़की के साथ हुआ, हमारी बहन है, हमारी बेटी है, हम भी मैंने गाँव में हाँ, तो भाई साहब जैसे इन्हें encaunter किया ना तो इनको ऐसा नहीं करना चाहिए था।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। हम्म, तो क्या करना चाहिए? आपकी आपकी राय क्या है?
मेरी राय यह है, एक बाँह काटनी थी, एक हाथ काटनी, जैसे उसने जिंदा जलाई थी ना वो वैसे ही वे जलाने था।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
जब हमारे सुनता आज पर मैंने जो कानून ने किया ना, जो गोली मारी है, तो उन्हें गोली नहीं, गोली नहीं मारनी थी, साले को जिंदा जलाना था।
हम्म हम्म, आपके हिसाब से कैसी सजा मिलनी चाहिए थी?
जिंदा जलाओ, जैसे वो लड़की जली थी वैसे ही जिंदा जलनी चाहिए थी। आज शांति मिली है परमात्मा ने, मैंने उसकी जो लड़की के साथ हुआ।
आप इतने भावुक हैं, ऐसे रोने का मन क्यों कर रहा आप?
यार कमाल कर दी, मारी दी बैठी थी वो, अपनी भी बहन है, पूरे देश की बेटी यार।
बिल्कुल, पूरे देश की बेटी।
ऐसे तो मैंने जो ये कर के कांड जेल में पड़े हैं यार, इनका खर्चा, कहीं रोटी खा रहे हैं, कहीं पानी पी रहे हैं, कहीं ये तो करके चले जाते हैं अंदर।
मौज ले रहे हैं।
अगर मैं लो खुद न खास्ता खल्ला हो जा, उसके ये देखना पड़ा भाई कदे फांसी ले ले या कोई मैंने तार पकड़ कर मर जाए, सिक्योरिटी उनको दे रहे हैं।
बिल्कुल। एक बात और जानना चाहेंगे आपसे कि जिन जो आरोपी इस तरह के दरिंदे जो बलात्कारी हैं जेलों में बंद हैं और जिनके ऊपर आरोप भी सिद्ध हो चुके हैं, जैसे निर्भया कांड था उसके आरोपी के आरोप भी सिद्ध हो गए, एक ने अंदर आत्महत्या भी कर ली थी। जो जेलों में बंद है इस तरह के अपराधी, बेटियों के जो अपराधी हैं, जो देश की बेटियों के अपराधी हैं, इतने घिनौना काम वो करते हैं देश बेटियों, उनके लिए कैसी सजा होनी चाहिए?
उनको, उनको बाहर लगाओ, एक हाथ काटो एक पाँव काटो, उनको अधमरा करो, बाहर निकाल दो ना किसी को मैंने पहरा देने की जरूरत उसकी ना वो उसके, ना उसके खर्चा रहेगा भाई साहब, और ना मैंने जो तड़फेगा उसका उस दर्द का महसूस होएगा भाई मैंने गलत काम किया है।
हम्म हम्म बिल्कुल, जो दर्द उस बेटी को हुआ था।
हाँ, उस बेटी का जो दर्द हुआ था उसको भी यूं पता लगेगा भाई हाँ मैंने कुछ किया था और मैंने, मुझे भी सजा मिल रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। क्या कहना चाहेंगे भाई साहब, आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? आपकी क्या राय है? मतलब ऐसे अपराधियों को कैसी सजा मिलनी चाहिए कि गोली मार के खत्म कर दिया, क्या ये सजा बहुत है या इससे भी कोई और कठोर सजा देनी चाहिए थी?
उन्हें फांसी तो लोड़ी है और जब बंद कर जेल में उन्हें फांसी दौड़ी है जेल में क्या काम करना उसका उनका हलाले उनको फांसी दो है पर जो काम करता है ये
मौके अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल, देश की बेटी सबकी बेटी।
या सबकी बेटी है। हाँ, मैं ये कहना चाहूँगा लाले।
ताऊ जी आप बुजुर्ग हैं, आप क्या कहना चाहेंगे इस बात को लेकर?
बस यो ठीक होया जी, बढ़िया होया जमा। जो से भीतर पड़े हुए भी साले फांसी या मौत कुत्तो होनी चाहिए, उनने भी सजा मिलनी चाहिए। वो मजे ले रहे हैं तो अंदर के सारी उनके ठाडे घरा के हैं,
बिल्कुल बिल्कुल। आज अखबार में भी आया हुआ है पंजाब केसरी में कि जो जेल के अंदर बंद अपराधी हैं, सभी तरह के जो अपराधी हैं और जिसकी दरिंदगी करते हैं ऐसी, उनको सारी सुविधा पैसे दे, पैसा देकर उनको पुलिस प्रशासन जो है, जेल प्रशासन जो है देश का, सभी सुविधाएं देते हैं। क्या है?
सारी सहूलियत दे रहे हैं उनने।
वह तो मज़े ले रहे हैं भीतर भी उनकी क्या सजा है? सजा सब यहाँ की
तो ऐसे अपराधी को क्या सजा मिलनी चाहिए जो बलात्कार के आरोपों में बंद हैं?
मौत सजा मिलनी चाहिए उनको मौत सजा।
इनको ही मौत मिलनी चाहिए। बिल्कुल।
हाँ जी।
क्या कहना चाहेंगे मैं युवा हो आप, क्या कहना चाहोगे?
भाई मैं कहना चाहता हूँ कि इनको कर्मकांडियों को तुरंत ही सजा या फांसी की सजा हाँ बुरा कर्म इनको फांसी की सजा तुरंत देनी चाहिए ना इनकी कोई रियायत होनी चाहिए।
जो बुरा कर्म करते हैं।
तुरंत ही मौके पर जो बीजेपी सरकार कर रही है बहुत बढ़िया कर रही है फांसी दे रही है इनको सभी दुष इनको कर्मकांडियों को फांसी देनी चाहिए।
बहुत बढ़िया। गोली मार के खत्म कर दिया चारों, क्या ये सजा बहुत है?
नहीं इनको सालों को चौक पर फांसी देनी चाहिए।
चौक पे फांसी, जैसे अरब कंट्री में होता है।
हाँ जी।
क्या कहना चाहेंगे ताऊ जी आप भी?
ठीक है जी जैसे ये बोल रहे हो वैसे मैं बोल रहा हूँ।
आपकी भी यही राय है।
हाँ जी रहे।
भाई साहब आप क्या कहना चाहेंगे, बताओ आपकी क्या राय है, व्यक्तिगत रूप से क्या कहना चाहोगे?
मेरी तो यही राय है जी उनके दोनों आगे हाथ कटवा दिए जाए और बाएँ कटवा दिए जाए यह सजा। तड़पा हाँ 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 तड़फा का मारे जा लिंक काट दे साले का।
जिंदगी भर तड़पने के लिए। अच्छा, तो क्या ये सजा बहुत है जो गोली मार के मार दिया?
हाँ जी। ना ये कम सजा है तड़फा के मारना था जैसे वे लड़का ही मारे हाँ तड़ हाँ कम है।
तड़फा के मारना चाहिए, ये सजा कम है। ताऊ जी आप क्या कहना चाहोगे? इधर देखो एक बार। आप, आप बुजुर्ग हो, जब एक देश की बेटी के साथ ऐसा अनर्थ होता है तो कैसा है मन पे, क्या कितना दुख होता है ये खबर सुन के पढ़ के, और कैसी सजा मिलनी चाहिए?
दुख दुख तो वह है सब न होगा। और ये तो समाज में लगी है बिल्कुल उनको फांसी की सजा दी गोली मारी वो बिल्कुल बढ़िया करा है इस सरकार ने। और ये सरकार बहुत अच्छे अच्छे कर्म कर रही है कोई भी गलत कदम नहीं उठा रही है हैं?
हम्म, हम्म।
और ये इससे बहुत अच्छा और जो जेल में सड़क उनको भी फांसी लगनी चाहिए।
हम्म, जो जब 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 जो बलात्कार के आरोपी हैं और जो देश की जेलों में बंद हैं, उन पे आरोप भी सिद्ध हो चुके हैं, अभी जेलों में बंद हैं, कोई जमानत में बाहर भी। अभी एक कांड और हुआ है कल, एक बलात्कार के आरोपी जेल में बंद थे, उनको जमानत मिली थी, और जो बलात्कार की पीड़िता थी, कल की ताजी घटना ये, उसको उसको क्या किया उसके साथ, वो जो जिस लड़की के साथ बलात्कार हुआ था वो, और वो जो उसके जो अपराधी थे वो जमानत में बाहर थे, जब वो लड़की से मिले उन्होंने उस लड़की के ऊपर केरोसिन डाल के तेल छिड़क के जिंदे आग लगा दी उसको, जिसका अब इलाज चल रहा है। ऐसे क्या कहना चाहेंगे और कितना दुख होता है ऐसी बातें सुन के?
उसको भी मान लो फांसी तड़वा दिया जाए बस फांसी का हुक्म कर दे उसका भी। हाँ इससे बढ़िया कोई तरीका नहीं फांसी।
हाँ भाई साहब क्या कहना चाह रहे हैं आज, बताओ क्या कहना चाहोगे आप? अभी सारी बात सुनी हमने, क्या कहना चाहेंगे?
भाई साहब मैं तो बस इतना ही कहना चाहूँगा ऐसे आदमी ना तो तड़फा के हाथ पैर काटो और जिस तरह उसने बहन जी ने मतलब दर्द सहा हमारी दी बेटी ने उन उनको भी ऐसे ही तड़पना चाहिए समझे?
हम्म हम्म तड़प तड़प के जान दी है, बिल्कुल बिल्कुल, सबकी बेटी है वो।
बस।
इतने भावुक हो रहे हैं आप, इतना मन दुख है आप।
भाई हमारी दी बेटी थी दर्द सबने मतलब महसूस हुआ है।
ओहो चलो कोई नहीं, बहुत क्या कहना चाहोगे भैया इस बात को लेकर?
बात भाई सब ठीक कर रहे हो।
अच्छा, तो जो गोली मार के इनको मार दिया गया, क्या ये सजा ठीक है?
हाँ, ऐसे होना चाहिए।
बहुत है सजा ये।
बढ़िया है, बहुत काम करे, बढ़िया काम करे जो बलात्कारी
हम्म। कुछ भाइयों ने कहा कि उनको, उनको भी उसकी तरह तड़फा तड़फा के मारना चाहिए था, ऐसा होना चाहिए।
हाँ, ऐसे होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए बल।
तो यहाँ देखा आपने सफीदों के ग्रामीण क्षेत्र में जो हैदराबाद बलात्कार कांड है, जिसको लेकर लोगों की क्या राय है, सभी ने अपनी मिलीजुली प्रतिक्रिया दी है। तो हम आगे भी इस तरह की रिपोर्टिंग दिखाते रहेंगे। ग्राउंड मीडिया से मैं हरीश कपूर अपने कैमरामैन सहयोगी इंतजार आलम के साथ।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए ग्राउंड मीडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।